जिस नारे के साथ हम चल रहे हैं कहीं ना कहीं स्वामी प्रसाद मौरिया जी उस नारे का एक बहुत प्रमुख चहरा है और ऐसे में कहीं अगर पाती के अंदर उनकी ओपर अनरगल बयान बाजी होती है तो जिस कद के वो नेता हैं उससे आहत होना सभाविक है और उनका जो डिसियन है वो इसी के परणाम सरूप है हम जब गडबंदन में आये तब भी ये निर्णे हमारे बड़े भाई अकलेश भीया नहीं लिया था और आगे भी हम गडबंदन का हिस्सा रहेंगी या नहीं रहेंगी ये निर्णे भी वही लेंगे अगर हम पीडिये के नारे को जमीन पे साका रूप में नहीं उतारेंगे तो हमारा 2024 क्या बलकि उससे आगे का भविश भी बिगर सकता है कोई ऐसी महद्वकांशा नहीं थी कि आप या कृष्णा पटेल जी या किसी ऐसे ये आपकी चाहर शायद नहीं थी नहीं नहीं बिलकुल नहीं थी ऐसी कोई चाह मेरी अपने एक और अप जब बयान जब उनसे पूछा गया राश्विमा सचे लाम गोपाली अदब से आपके बारे में दो नहीं नहीं का जिस वोड़ दे ना दे ना दे कोई नहीं देता है तो गिंती होती और उसकी बास स्दृस्टा भी चली जाती है कही रेक्षिं के आक्षिं की भी बात सामने नजерм आया उनके बारे में क्या लिए देक्या नहीं देखिए अब उनके बारे में जब श्रत्धे नेता जी मानी मुलाइम सी मियादो जी तो अब मेरा कुछ भी कहना उचित नहीं है इसे आपको कोई आपक्ती नाराज़ी कुछ ऐसी चीज़ की नहीं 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 पिलकुल नहीं स्वामी प्रसाद मौरिया ने जिस तरह से इस्तिफा दिया और उसके बाद देखा लिया कि समाधादी पार्टी की कई नेता उनका विरोध कर रहे थे तो महीं कई लोग उनके सपोर्ट में आए लेकर उन्हों ने एक बात जो कही थी कि एक राश्रिस महासचिप के बयान को निजी पताया जाता है और दूसरे को पार्टी का बताया जाता है जो आपके केस में भी उसको किस तरह से आप लेखते हैं देखिए मैंने पहले भी कहा और मैं पुना कह रही हूँ कि स्वामी प्रसाद मौरिया जी बहुत का दावर नेता है एक लंबी जर्नी रही है उनकी सामाजिक न्याय को ले करके और जिस नारे के साथ हम चल रहे हैं कहीं ना कहीं स्वामी प्रसाद मौरिया जी उस नारे का एक बहुत प्रमुक चहरा है और ऐसे में कहीं अगर पार्टी के अंदर उनकी ओपर अनरगल बयान बाजी होती है तो जिस कद के वो नेता हैं उससे आहत होना सभाविक है और उनका जो डिसियन है वो इसी के परणाम सरूब है आने ले समय में आप या स्वामी पर साथ बहुर रहे हैं क्या पार्टी से अलग होने का सुच रहे हैं देखिए पहले हम जब गडबंदन में आये तब भी ये निर्णे हमारे बड़े भाई अकलेश भीया नहीं लिया था और आगे भी हम गडबंदन का हिस्सा रहेंगी या नहीं रहेंगी ये निर्णे भी वही लेंगे देखिए जो लोग मुझे जानते हैं वो बहुत अच्छे से समझते हैं कि एक बार जो मैं कमिट्मेंट कर देती हूं मैं उससे पीछे नहीं हरती अगर हम पीडिये के नारे को जमीन पे साका रूप में नहीं उतारेंगे तो हमारा 2024 क्या बलकि उससे आगे का भविश भी बिगर सकता है तो ये बहुत एहम है कर दो कर दो